Hssc भर्तियों को लेकर जो है अभी भी बड़ी खबर आई है। Hssc के चेयरमैन भोपाल सिंह खदरे का जो है दोस्तों बड़ा बयान है। अगर आप जानना चाहते हैं तो वीडियो को अंत तक आप जरूर देखना। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे YouTube channel Yogi Smart में। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel Yogi Smart को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और साथ में दिए गए बेल आइकन को दबा लें ताकि लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो प्लीज़ Telegram चैनल को ज्वाइन कर लें। Telegram चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और हमारे Telegram चैनल का नाम है Yogi Smart जॉब या जॉब से जुड़ी सभी जानकारी सबसे पहले पाने के लिए YouTube channel Yogi Smart को सब्सक्राइब जरूर करें और Telegram चैनल से भी दोस्तों आप जरूर जुड़ें। Telegram चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और हमारे Telegram चैनल का नाम है Yogi Smart। दोस्तों Hssc भर्तियों को लेकर जो है अभी अभी बड़ी खबर आई है, वीडियो को अंत तक आप जरूर देखना। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों शेयर जरूर करें। दोस्तों Hssc Group D result को लेकर भी जो है दोस्तों आपके लगातार कमेंट आ रहे हैं कि किस डेट को जो है रिजल्ट जारी किया जाएगा। मेंस एग्जाम जो है दोस्तों उसको लेकर भी आपके लगातार कमेंट आ रहे हैं कि मेंस एग्जाम जो है वो कब तक होने की संभावना है। इसलिए वीडियो को अंत तक आप जरूर देखना और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर करें। ये देख सकते हैं दोस्तों Hssc Group D CET result में जो है दोस्तों अभी समय लगेगा। पहले ही बताया जा रहा था कि दोस्तों 31 दिसंबर तक तो जो है दोस्तों पहले ही बताया जा रहा था कि हो सकता है 31 दिसंबर तक जारी कर दें, लेकिन अभी चेयरमैन साहब के द्वारा मिली जानकारी के अनुसार जो है दोस्तों ये देख सकते हैं सीईटी का जो रिजल्ट है वो जारी होने में अभी समय लगेगा, क्योंकि इसमें जो सामाजिक आर्थिक मापदंड के अंक जो जोड़े जाएंगे, क्योंकि बाद में इसका कुछ कोई प्रोसेस नहीं होने वाला है। और अब जो सामाजिक आर्थिक मापदंड के जो अंक जोड़े जाएंगे दोस्तों उनका वेरिफिकेशन होने के बाद ही जो है दोस्तों एनटीए को डाटा दिया जाएगा। उसके बाद जो है दोस्तों आपके सीईटी का जो स्कोर रहेगा उसमें आपके सामाजिक आर्थिक मापदंड के अंक जोड़ने के बाद ही जो है आपका फाइनल स्कोर जो है वो जारी किया जाता है, जिस प्रकार से ग्रुप सी में जारी किया गया था। लेकिन ग्रुप सी में जो है वो एक मेंस एग्जाम था, इसलिए अभी जो है दोस्तों वो कंप्लीट भर्ती नहीं हुई है, क्योंकि बत्तीस हज़ार पदों पर वो भर्ती होनी है। पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट की उस पर स्टे है, जब तक स्टे नहीं हटती है दोस्तों उससे पहले किसी भी ग्रुप का एग्जाम उसमें नहीं लिया जाएगा। उसके बाद जो है दोस्तों ये देख सकते हैं सामाजिक आर्थिक मापदंड का अंक का ब्यौरा एनटीए को दिया जाएगा। उसके बाद ही जो है दोस्तों आगे की प्रोसेस जो आपका रिजल्ट जो है वो सॉफ्टवेयर के माध्यम से तैयार किया जाएगा। उसके बाद जो है दोस्तों ध्यान देने वाली बात इसमें ये है कि सॉफ्टवेयर के जरिए उम्मीदवार से यह विकल्प भी मांगा जाएगा कि ग्रुप सी की नौकरी करना चाहते हैं फिर ग्रुप डी की, मगर कोई उम्मीदवार नहीं कहता है तो मेरिट के होने के बावजूद उस उम्मीदवार को ग्रुप डी में चयन नहीं होगा।
अध्यक्ष भोपाल सिंह खत्री के द्वारा बताया गया कि अगर उम्मीदवार हाँ करता है तो उसके सामने पदनाम विभागों के नाम की लिस्ट खुल जाएगी। इसमें यह उम्मीदवार विकल्प भरेगा कि वह कौन से पद पर किस विभाग में जाना चाहता है। उन्होंने बताया कि यह विकल्प मांगने के लिए सॉफ्टवेयर तैयार किया जा रहा है। इस सॉफ्टवेयर के ज़रिए जो है दोस्तों कैंडिडेट से प्रेफरेंस मांगी जाएगी कि कैंडिडेट किस भर्ती के लिए जो है, यानी कि किस डिपार्टमेंट में जो है कैंडिडेट जाना चाहता है। उसके पास जो है दोस्तों जैसे ही विकल्प को सिलेक्ट करेगा तो कैंडिडेट के पास सभी डिपार्टमेंट्स की लिस्ट आ जाएगी। जोन जोन से डिपार्टमेंट में ग्रुप डी की जो भर्ती होने वाली है उन सभी डिपार्टमेंट की लिस्ट कैंडिडेट के पास खुलकर आ जाएगी और उस लिस्ट में आपने सेलेक्ट करना है कि किस डिपार्टमेंट में आप जॉब करना चाहते हैं। उसके बाद जो है दोस्तों ग्रुप सी के लिए जो इंतज़ार कर रहे हैं, अभी कोर्ट के द्वारा, Punjab and Haryana high court के द्वारा जो है मंजूरी नहीं मिली है। और ग्रुप नंबर छप्पन सत्तावन का जो पेपर हो चुका है मगर रिजल्ट घोषित पर हाई कोर्ट के द्वारा रोक है, इसलिए रिजल्ट घोषित नहीं किया जा रहा है। काफ़ी यूट्यूबर बता रहे हैं कि ग्रुप नंबर छप्पन सत्तावन जो है वो रद्द कर दिया गया है, लेकिन अभी तक जो है दोस्तों उसको रद्द नहीं किया गया है। आने वाले समय में रद्द होता है तो उसकी हम जानकारी अभी क्या बता सकते हैं, लेकिन अभी तक की जो जानकारी है, आज तक की जो जानकारी है दोस्तों, अभी तक ग्रुप छप्पन ग्रुप नंबर सत्तावन का रिजल्ट इसलिए जारी नहीं किया जा रहा है क्योंकि Punjab and Haryana high court की उस पर स्टे है। 19 दिसंबर के बाद ही जो है दोस्तों पता लगेगा कि आगे के ग्रुप जो हैं उन पर परीक्षा ली जाएगी या फिर नहीं ली जाएगी। हो सकता है दोस्तों अब की बार 19 दिसंबर को जो डेट दी गई है 19 दिसंबर की, उस दिन लगभग अंदाज़ा है कि दोस्तों आपका जो मामला है वो सुलझ जाएगा। जानकारी दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट आप जरूर करें। इसी के साथ जो है दोस्तों टीजीटी की जो भर्ती है आपकी, ये देख सकते हैं टीजीटी की भर्ती जो है आपकी, जो कि काफ़ी लंबे समय से चल रही है, इस पर भी जो है दोस्तों 20 दिसंबर को सुनवाई इसकी होने वाली है। उसके बाद ही जो है दोस्तों तय किया जाएगा कि इस कारण टीजीटी भर्ती के जो मांगे हैं उन पर एडवोकेट जनरल कार्यालय इन मामलों पर सुनवाई करना सुनिश्चित करेंगे। जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट आप जरूर करें। Hssc भर्तियों से जुड़ी सभी जानकारी सबसे पहले पाने के लिए यूट्यूब चैनल Yogi Smart को Subscribe जरूर करें और Telegram Channel से भी दोस्तों आप जरूर जुड़ें। Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और हमारे Telegram Channel का नाम है Yogi Smart.